Asalam o alaikum my YouTube family, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? I hope आप सब ठीक होंगे। Welcome back to my channel, welcome back to another vlog. तो फाइनली आज मौसम काफ़ी ज़्यादा प्यारा था, लेकिन गर्मी भी थी, लेकिन साथ में हवा भी चल रही थी। और आज फिर से हमारा वो कलरफुल जो बर्ड है हमारे गार्डन के पास आकर बैठा हुआ था। तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबको आज फिर से दिखाया जाए और मौसम भी दिखाया जाए कि मौसम कितना प्यारा था। लेकिन मौसम प्यारा होने के साथ साथ धूप बहुत तेज़ थी और गर्मी का एहसास भी हो रहा था, क्योंकि जैसा कि आप सबको पता है कभी बारिश हो जाती है, कभी बादल हो जाते हैं, कभी मौसम ठंडा हो जाता है और कभी गर्मी हो जाती है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज अपनी ducks को नहला दिया जाए। मैंने आप सबको कहा था कि मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा कि हमारी जो ducks हैं उनके जो पर हैं वो क्यों गिर रहे हैं। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि हमारी जो ducks हैं उनके जो पर हैं वो बहुत ज़्यादा टूट कर गिर रहे हैं और बहुत ज़्यादा उनके पर जो हैं वो उतर रहे हैं। पता नहीं कि क्यों। अगर आप में से किसी को पता है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। अभी तो ये कुछ भी नहीं है, वॉश करने के बाद बहुत कम उतरे हैं, लेकिन वॉश करने से पहले इनके अच्छे खासे पर जो हैं वो उतरे हुए थे, जो कि मैं परेशान भी हूँ और मुझे समझ नहीं आ रहा कि ऐसा क्यों है। खैर, अब हम अपने ducks को नहलाने की तरफ चलते हैं। और आप सबको पता है कि अभी कुछ हमारा काम पेंडिंग पड़ा है, जैसे कि हमने अपनी ducks के लिए इनका पॉट लेकर आना है। अभी फ़िलहाल मैं इनको टेम्पररी ऐसे पाइप से नहला देती हूँ और वो जो सामने बड़ा सा पॉट है वो भर कर रखती हूँ। और दिन में धूप होती है तो हमारी ducks जो हैं सारा दिन खुली रहती हैं, तो दिन के टाइम में जो हमारी ducks हैं वो इस तरफ आ जाती हैं छाँव वाले एरिया में, क्योंकि जहाँ पर इनका केज है वहाँ पर तो धूप रहती है, जिसकी वजह से इनको गर्मी लग सकती है। तो अभी तो इनको फ्रीडम दिया हुआ है, सारा दिन खुली घूमती हैं, तो ये छाँव वाले एरिया में रहती हैं। लेकिन जैसे ही शाम हो जाती है और दिन ढल जाता है तो ये सहन की तरफ अपने केज की तरफ आ जाती हैं। तो मैंने सोचा कि अभी गर्मी है, इनको भी नहलाकर इनकी गर्मी जो है उसको दूर किया जाए। और हमारी जो ducks हैं आजकल मुझ पर काफ़ी ज़्यादा अटैक करने lagi hain. जैसे ही मैं इनको डाइट देने के लिए जाती हूँ तो मेरे लिए इनको हैंडल करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। या तो मैं छुप कर इनकी डाइट को रखती हूँ और बाद में इनको बता देती हूँ कि आ जाओ जी अपनी डाइट को खा लो, या फिर मैं थोड़ा दूर होकर रखती हूँ, क्योंकि केज में रखना तो मुश्किल ही था। अभी तो ये इजी से घूम रही होती हैं तो मैं थोड़ा दूर इनसे इनकी डाइट को रख देती हूँ और कहती हूँ कि आएँ जी अपनी डाइट को एंजॉय करें, क्योंकि ducks जो हैं काफ़ी ज़्यादा <laughs> मुझे तो लगता है कि डराने वाली हैं। आपका अगर ducks के साथ कोई एक्सपीरियंस है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। और अभी हमारा जो मोर है वो केज के ऊपर चला गया था और हमारी मोरनी जो है वो काफ़ी कोशिश कर रही थी, क्योंकि आप सबको पता है कि इन्होंने हमारे जो मिट्ठू का केज यहाँ पर पड़ा हुआ था उसे तोड़ दिया है। मोर जो है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होता है और जैसे ही वो हमारे मिट्ठू के केज के ऊपर चढ़ते थे, जंप लगाते थे, तो वैसे ही उन्होंने उसको तोड़ दिया। और पहले तो कुछ थोड़ा टूटा था लेकिन अब काफ़ी ज़्यादा टूट गया है हमारे मिट्ठू का केज। तो मैंने फ़िलहाल यहाँ से मिट्ठू के केज को हटा दिया है। हमारा जो मोर है वो तो अच्छे से जंप लगा लेता है, लेकिन मोरनी जो है वो भी जंप लगाने में इतनी पावरफुल नहीं है। वो बार बार जंप लगाने की कोशिश करती है और फिर गिर जाती है। काफ़ी ज़्यादा कोशिश करने के बाद बिलाखिर हमारी जो मोरनी है वो केज के ऊपर चढ़ गई थी। और इस दौरान में जो हमारा मोर है वो बहुत ज़्यादा शोर मचाना शुरू कर देता है कि उसकी जो मोरनी है वो उसके पास आ जाए। और अब चलते हैं अपने पिजन्स की तरफ। और जो हमारे पिजन्स अरसे से अपने अंडे ख़राब करते आ रहे हैं, फाइनली थर्ड टाइम उन्होंने फिर से अंडा दे दिया और हमारे बेबी पिजन भी ठीक थे। और फाइनली माशाअल्लाह से हमारे जो दूसरे वाले पिजन हैं, ये देखिए इनका अंडा टूटा हुआ है और अंदर से बच्चा हिलता हुआ आपको नज़र आ रहा होगा। माशाअल्लाह अल्लाह ताला की कुदरत देखें। और इनका बेबी जो है अभी बाहर आने वाला है और इनको मैंने इनकी डाइट दे दी थी और इनको साथ में पानी भी दे दिया था। और माशाअल्लाह से ये हमारे नीचे वाले बेबी पिजन जो वाइट वाले पिजन के हैं, माशाअल्लाह से इनकी ग्रोथ जो है अच्छी हो रही है और हेल्दी भी हैं। और उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला इनको ऐसे ही सेहतमंद रखे और ये बिल्कुल ठीक रहें। इनका जो है बड़े पिजन जो बेबी पिजन है उनकी तरह से कोई प्रॉब्लम ना हो, पाँव टेढ़ा ना हो। और आप सबको पता है कि हमारे बेबी पिजन जो हैं वो नहीं बचते। खैर अभी मैं अंदर बैठी हुई थी और मुझे अभी पता चला कि बाहर फाख्ता आई हुई थी, तो मैंने कहा कि ये देखें फाख्ता, और हमारे सहन में नीचे उतरी हुई थी। जल्द ही हमें अगर जैसे ही मौका लगा तो हम फाख्ता को ज़रूर पकड़ेंगे। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा और मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे कल न्यू व्लॉग के साथ। अब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।